रिसेंटली मुझे मौका मिला द Witcher की prequel the Witcher Blood Origin season one देखने का, और देखने के बाद में सबसे पहला रिएक्शन था कि thank God इसके सिर्फ चार ही एपिसोड है। अगर और एपिसोड होते तो शायद से मैं सीरीज स्किप कर देता। हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजन सिंह, आप देख रहे हैं FEATFLIX। और दोस्तों ये सीरीज और ढेर सारे मस्ट वॉच मूवीज और सीरीज सिर्फ और सिर्फ Netflix पर ही अवेलेबल है, मगर अनफॉर्चुनेटली Netflix के अल्ट्रा एच डी अकाउंट आते हैं साढ़े छः सौ रुपये में सिर्फ एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप पा सकते हैं वही सेम Netflix का अल्ट्रा एच डी अकाउंट लगभग सिर्फ दो सौ पंद्रह रुपये में प्रति महीने के हिसाब से। कैसे ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल वीडियो को देखिए या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे WhatsApp नंबर पर तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए।
Subscribe कीजिए FEATFLIX को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
The Witcher Blood Origin season one ये रिलीज हुई Netflix पर 25 दिसंबर 2022 को। पहला सीजन कंसिस्ट करता है सिर्फ चार एपिसोड का, लगभग 50 मिनट का हर एक एपिसोड है, तो आप तीन से साढ़े तीन घंटे में इसे देख सकते हैं। ये सीरीज इसकी original English as well as dubbed Hindi language में भी रिलीज हुई है, और अगर आप इसका ऑफिशियल Hindi डब्ड ट्रेलर देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल फीड ट्रेलर्स पर यहाँ पर क्लिक करके उसे देख सकते हैं, जहाँ पर हम सारे लेटेस्ट हॉलीवुड मूवी सीरीज के official Hindi dubbed trailers upload करते हैं। तो उस चैनल को एंड प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सीरीज की स्टोरी द Witcher टाइमलाइन के 1200 साल पहले चालू होती है और फोकस करती है कि कैसे सबसे पहले विचर बना और क्यों। ऑल्सो सीरीज ये दिखाती है कि द Witcher में जो हम इतने सारे क्रिएचर्स देखते हैं वो आखिर आए कहां से और कैसे, और ये सारी चीजें इतने बकवास तरीके से दिखाई जाती है कि पहला एपिसोड देखने के बाद में आप लिटरली चेक करते हैं कि भैया इसके और कितने एपिसोड मुझे झेलने पड़ेंगे। अगेन जो कि आगे जाते जाते और लेस इंटरेस्टिंग हो जाता है, जैसे एक्सप्लोर करती है सीरीज जिसका नाम है the Witcher Blood Origin season one.
मुझे जादू चाहिए।
जिंदा रहना है तो मेरे साथ चलो।
हमारे साथ चलिए।
First things first, the Witcher का सीरीज देखने के बाद में आपको एंड ऑफकोर्स मुझे ये एक्साइटमेंट था कि भैया 1200 साल पहले विचर कैसे बना, कौन से सिचुएशन में बना, किस तरीके से बना, वो देखना काफ़ी एक्साइटिंग होगा, क्योंकि ऑफकोर्स 1200 साल में काफ़ी तरक्की की होगी विचर्स ने इन क्रिएचर्स से लड़ने के लिए, जो कि ऑब्वियसली हमने द Witcher सीरीज में देखा भी। मगर 1200 साल पहले इन लोगों के पास वो नॉलेज नहीं होगी वैसा करने की। सो आई वॉज एक्साइटेड कि आखिर ये टैकल कैसे करेंगे इन क्रिएचर्स को, और इस चीज को, इस एक्साइटमेंट को इतने बुरे तरीके से ये सीरीज दिखाती है कि पूछो मत। मतलब आपको लगता है कि नहीं भाई इतने आसानी से तो विलन खत्म नहीं होगा, कुछ तो ट्विस्ट होगा, एंड अनफॉर्चुनेटली ट्विस्ट यही होता है कि भैया कोई ट्विस्ट ही नहीं है। हाँ, एक शॉकिंग रेवलेशन जरूर होता है लास्ट में, जो कि मैं बताऊंगा नहीं आपको, बट वो भी उतना खास नहीं होता, क्योंकि अगेन हमें वो ऑलरेडी पता ही होता है। ट्रेलर में इतना कुछ दिखाया गया कि you know ये लोग इतने सारे क्रिएचर से लड़ेंगे, ऐसे लड़ेंगे, वैसे लड़ेंगे, या हम ये सोच रहे थे कि भाई इस क्रिएचर से कैसे लड़ेंगे, मगर अनफॉर्चुनेटली सीरीज में कुछ खास एक्शन दिखाया ही नहीं। और इन क्रिएचर्स को लेके जो भी एक्शन दिखाया है वो माशाअल्लाह एक अलग ही तरीके का बकवास एक्शन था। हाँ, क्रिएचर्स जब आते हैं तो वही सीन्स अच्छे लगते हैं, लेकिन बस उनकी एंट्री ही अच्छी लगती है और कुछ नहीं। सीरीज की स्क्रिप्ट बहुत ढीली थी। आई मीन एक बेवकूफ़ भी वो चीज़ नहीं करेगा जो चीज़ सीरीज के कैरेक्टर्स कर रहे थे। और सीरीज का विलन जो बेवकूफ़ी कर रहा था वो एक नेक्स्ट लेवल था, प्लस उस विलन को कैसे डिफीट किया जाता है वो एक और ही नेक्स्ट लेवल का था। सीरीज में सात लोगों के बारे में बताया गया है, योद्धा, कुर्बानी, एक्सेट्रा एंड एक्सेट्रा। ये योद्धा कम शेयरिंग ऑटो में बैठने वाले पैसेंजर्स की तरह लग रहे थे कि भाई दस मिनट के लिए मिले, इधर उधर की बात की, थोड़ी जान पहचान की, हाय हल्ला किया, थोड़ा हंसा खेला and that's it, you are done. इन सातों की बाइंडिंग बस यूं ही हो जाती है। एंड मेरी फेवरेट मिशेल यो ने ये सीरीज क्यों किया, आई मीन लाइक ये बहुत ही बड़ा रहस्य है। मतलब एक टाइम था जब ये तलवार लेके ऐसे ऐसे एक्शन करती थी कि ये मेरी फेवरेट बनी हुई थी। इस सीरीज में तो ऐसा था कि बस वो तलवार लेके थोड़ा बहुत घुमा रही है कैमरे के लिए and that's it. Why she was even doing that, वो भी एक बहुत बड़ा रहस्य था। बट स्टिल अगेन उनका कैरेक्टर थोड़ा इंटरेस्टिंग था और बेटर था कंपेयर टू बाकी कैरेक्टर्स। यहाँ तक कि विलन से ज्यादा अच्छा तो डिसेंट कहीं ना कहीं मिशेल यो का ही कैरेक्टर था। सीरीज में विलन बार बार एक डायलॉग बोलते रहता है कि मुझे सब नीचा समझते हैं, छोटा समझते हैं। भैया सीरीज देखने के बाद में ना हम आपको नीचा भी समझ रहे हैं, छोटा भी समझ रहे हैं और बेवकूफ़ भी समझ रहे हैं। सो दोस्तों, जितनी एक्साइटमेंट से मैंने ये सीरीज देखना चालू किया था वो एक्साइटमेंट पूरी जीरो हो गई थी और इसीलिए इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अनफॉर्चुनेटली मुझे इस सीरीज को रेट करना पड़ेगा अब five out of ten. So हो सके तो अपने साढ़े तीन घंटे बचाइए और इस सीरीज से दूर रहिए अनटिल अनलेस आपको द Witcher की प्रीक्वल देखनी है जहाँ पे टूटी फूटी स्टोरी अगर आपको देखना है तो आप ये सीरीज देख सकते हैं। सो दोस्तों, ये था हमारा review the Witcher Blood Origin season one का। अगर आपको हमारे ऐसे series reviews, movie reviews, Netflix, Amazon Prime, Hotstar etcetera offers अगर पसंद आते हैं और अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे ही ढेर सारे ऑफर्स और रिव्यूज़ आप तक लाते रहें तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। स्टे होम, सॉरी आदत लग गई है, स्टे सेफ।